नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए पुनः प्रस्तुत हैं yello electricity को लेकर के। yello electricity का हम यहाँ पर आंतरिक प्रयोग किस तरह किया जा सकता है उसके बारे में अब हम विभिन्न वीडियोस आपको बना करके देंगे, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस में प्रतिदिन नई ऊंचाइयों को छू सकते हैं। हम सर्वप्रथम ले रहे हैं yello electricity का Constipation यानी कब्ज में किस तरह उपयोग किया जा सकता है। कब्ज के साथ साथ आंतों में जमे हुए या आंतों में जो कृमि हैं उनको किस तरह से निकाला जा सकता है। हमने पिछले वीडियो में देखा yello electricity एक नेगेटिव मेडिसिन है, इस बारे में हमने आपको विस्तृत बताया था। इसका yello electricity का आंतों की म्यूकस मेम्ब्रेन और स्टमक पर बहुत ही अच्छा प्रभाव होता है। इस आंतों की म्यूकस मेम्ब्रेन पर इसका प्रभाव होने से यह आंतों में जमे हुए मल या कहें अवरुद्ध मल को बाहर निकालने का बहुत ही शानदार कार्य करती है, जिसके कारण आंतों में जमे हुए मल को धीरे-धीरे या कहें स्मूथली इसको शरीर के बाहर निकाल दिया जाता है। हम यहाँ पर yello electricity का किन औषधियों के साथ में इसका उपयोग कर सकते हैं उसके बारे में आपको बताते हैं। Yellow electricity C ten, वर टू और एफ टू के साथ में दी जा सकती है और इसके देने से आंतों में जमा हुआ मल धीरे-धीरे निकल जाता है। साथ ही यह आंतों के अंदर जो या कहें कि पेट में जो कृमि होते हैं, टेपवर्म वगैरह जितने जिस प्रकार के कृमि होते हैं उन सबको भी यह निकालने का कार्य करता है। यह कृमियों को दोनों ही अवस्था में निकाल देता है, चाहे वो जीवित अवस्था हो या मृत अवस्था हो, इन स्थितियों में बाहर निकालता है। स्टमक पर भी इसका बहुत अच्छा प्रभाव होता है। जैसे गैस बनती है या गैस के कारण विभिन्न प्रकार से दर्द होता है, जहाँ जहाँ दर्द होता है यह उन सब के प्रभाव को बहुत ही तीव्र गति से कम करती है। इसका प्रयोग रोग एवं रोग की दशा को देखकर करना चाहिए। इसका प्रयोग ज़्यादा समय तक यदि हम करते हैं तो उससे हमें कभी-कभी नुकसान होने की संभावना बढ़ जाती है। इसके डाइल्यूशंस फर्स्ट, सेकंड एवं थर्ड के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। रात्रि में यदि हमें कृमि निकालना हो और कभी-कभार कब्ज की स्थिति हो, तब उस स्थिति में हमें इसे रात्रि में देना चाहिए। सुबह पेट बढ़िया तरह से एकदम नरम हो जाता है, यानी साफ हो जाता है। दोस्तों, अभी हमने आपको जो Constipation पे बताया है, अब हम अगला वीडियो आपको स्किन डिसीज़ यानी त्वचा रोग का electro homeopathy की yello electricity से किस तरह उपचार कर सकते हैं, इसके बारे में हम अगला वीडियो आपके सामने लेकर के आ रहे हैं। दोस्तों, यदि आपको किसी विशेष स्थिति या किसी विशेष डिसीज़ में कोई जानकारी चाहिए या रोचक वीडियो चाहिए, तब आप हमें अपने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर दिया जा रहा है, उस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके हमें अवगत करा सकते हैं कि हमें इस रोग पर वीडियो दीजिए, तब हम आपको उस पर पूर्ण जानकारी के साथ में सटीक इलाज के साथ में देंगे। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको यह दिखाते हैं, यदि आपको इन सब चारों चीज़ों का कॉम्बिनेशन बना बनाया चाहिए तो हमने एसलेक्सा के रूप में एक पेटेंट मेडिसिन औषधि तैयार की है, जिसे आप सुबह शाम दे करके बहुत ही अच्छा परिणाम ले सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में इस त्वचा रोगों के इलाज के साथ में। धन्यवाद।